नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसेमंद news channel India news Uttar Pradesh Uttarakhand और मैं हूं आपके साथ सीमा चौधरी। खास पेशकश में आज बात करेंगे लोकसभा चुनाव को लेकर। दरअसल लोकसभा चुनाव को लेकर के भारतीय जनता पार्टी की कोर कमेटी की बैठक आज दिल्ली में बुलाई गई है, जिस बैठक में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी भी शामिल होंगे। उत्तर प्रदेश बीजेपी कोर कमेटी की बैठक में 24 लोकसभा उम्मीदवारों के नामों को लेकर के आज चर्चा हो सकती है। बची हुई साथ ही आपको बता दें कि सीटों पर मंथन के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह, वैजयंत पांडे समेत यूपी के कई बड़े नेता शामिल हो सकते हैं। यूपी की बची हुई सीटों पर मंथन के लिए bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा और गृह मंत्री अमित शाह के साथ यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ, साथ ही साथ bjp अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी समेत यूपी कोर ग्रुप के अन्य नेता दिल्ली में आज बैठक करेंगे। सूत्रों की माने तो आज की बैठक के बाद bjp की तीसरी केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक भी संभव है। वहीं आम चुनाव के लिए bjp ने उत्तर प्रदेश में 51 उम्मीदवारों की पहली सूची 2 मार्च को ही जारी कर दी थी, लेकिन दूसरी सूची में भाजपा उत्तर प्रदेश में अपनी 24 सीटों पर प्रत्याशी अब उतारेगी। लेकिन कई नामों को लेकर के चर्चा है कि उन्हें टिकट दिया जाए या काटा जाए, इस पर अभी भी संशय बना हुआ है, जिसको लेकर के आज कोर कमेटी की बैठक में चर्चाएं होंगी और सीटों की स्थितियों और उनके उम्मीदवारों के नाम साफ भी हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर के बची हुई 24 सीट को लेकर के आज चर्चा होगी। खास पेशकश में आज इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे। एक खास पैनल भी हमारे साथ होंगे। उससे पहले संवाददाता की ग्राउंड जीरो से ये रिपोर्ट देखिए।
दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी की कोर कमेटी और केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होने जा रही है। लोकसभा चुनाव के लिए जो 24 रिमेनिंग कैंडिडेट्स हैं उत्तर प्रदेश के, उनके नामों की घोषणा हो सकती है। आपको ये भी बताते चले कि इस बार की जो लिस्ट है वो बेहद चौंकाने वाली होगी, क्योंकि कई दिग्गजों के नाम कट सकते हैं और इस बार नए युवा चेहरों के नाम भी दिए गए हैं। साथ ही दिल्ली में प्रधान कार्यालय पर जो चुनाव समिति की बैठक वो होने जा रही है, जिसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके अलावा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ ही दोनों डिप्टी सीएम और साथ ही भारतीय जनता पार्टी के स्टेट प्रेसिडेंट भूपेंद्र सिंह चौधरी भी मौजूद रहेंगे। आज नई दिल्ली में भारत
महत्वपूर्ण बैठक 24 सीटों पर मंथन आज होने वाला है और इसको लेकर के आपको बता दें bjp की ये 24 सीटें जिस पर होगा मंथन और इसको लेकर के सभी की निगाहें इन सीटों पर बनी हुई है। कहीं टेंशन है इसको लेकर के तो कहीं पर काफी ज्यादा संशय भी बना हुआ है। 24 प्रत्याशियों पर चर्चा आज होनी है जिसको लेकर के सबकी निगाहें इस पर टिकी हुई है। जहां आपको बता दें कि भाजपा जो है बहुत सोच समझ करके अपने उम्मीदवारों को निकालने यहां पर उतारती हुई नजर आ रही है। तो लोकसभा 2024 की तारीखों का ऐलान हो चुका है। सभी राजनीतिक दल की ओर से अपनी तैयारियां जोरों शोरों से की जा रही है और भाजपा, कांग्रेस समेत सभी राजनीतिक दल अब एक एक करके अपने उम्मीदवारों को उतारते नजर आ रहे हैं। और चलिए अब इस स्पेशल रिपोर्ट में चर्चा की ओर आगे बढ़ते हैं, जहां नवलकांत सिन्हा हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार बने हुए हैं, हमारे साथ मनीष अग्रवाल राजनीतिक विश्लेषक हैं और निकिता सरीन हमारी सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुई है। आप दोनों का बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड पर। नवल जी आपके पास भी आएंगे और मनीष जी आपके पास आएंगे, लेकिन उससे पहले निकिता सरीन हमारी सहयोगी लगातार ग्राउंड जीरो से हमारे साथ बनी हुई हैं, उनसे जान लेते हैं कि इस वक्त ये 24 सीट जिस पर संशय बना हुआ है उसकी स्थिति क्या है, इस विषय पर भी जानकारी हम लेते नजर आएंगे। निकिता आपके पास आएंगे, लेकिन उससे पहले नवलकांत जी, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए पूरा समीकरण जिस प्रकार से बैठता नजर आएगा, भाजपा अब 24 प्रत्याशियों को लेकर के चर्चा करेगी उत्तर प्रदेश में, उससे पहले अन्य सीटों पर बातचीत कर चुकी है bjp. क्या लग रहा है इन 24 सीटों को लेकर के, और भाजपा जो मंथन करती है, जो विचार करती है, उसको लेकर के आप क्या कहना चाहेंगे, कितने कांटे की टक्कर हो सकती है उत्तर प्रदेश में?
देखिए, जिन 24 प्रत्याशियों की बात हो रही है वो उनकी पूरी तैयारी हो चुकी है। मुझको लगता है कि एक फ्रेम बना लिया गया है, एक सिस्टम तय कर लिया गया है कि किस आधार पे किसको टिकट दिया जाना है। बस उस पे एक बार फिर पुनर्विचार होगा या डिस्कस होगा और उसके बाद इन जो प्रत्याशी हैं उनके नामों की घोषणा कर दी जाएगी, ऐसा मुझको लगता है। और इसमें आप देखेंगे तो कई ऐसे सांसद होंगे जिनके टिकट कटेंगे और कई ऐसे नए चेहरे होंगे जिनको एडजस्ट किया जाएगा और कई ऐसे भी लोग होंगे जिनको आपको नजर आएगा कि ये पार्टी के जो शीर्ष नेतृत्व है उनके महत्व के लोग थे और उनको पार्टी सांसद बना करके लोकसभा ले जाना चाहती है, ऐसे भी चेहरे होंगे। तो मुझको लगता है कि इसी पे काम कर रही पार्टी। देखिए, bjp एक ऐसी पार्टी है जो कि हर स्तर पे सोचती है, यानी कि कौन सा जिताऊ कैंडिडेट है, कौन सा ऐसा है जो आगे बढ़िया काम करेगा, कौन सा ऐसा कैंडिडेट है जो जीतने में सक्षम है, कौन सा ऐसा कैंडिडेट है जो जाति के समीकरण में बैठता है और कौन सी ऐसी जाति है जिसकी जाति का कैंडिडेट चुनाव में दिख नहीं रहा है। तो हर तरह का जो कैलकुलेशन होता है bjp करती है। और साथ में जो पीएम मोदी की जो भूमिका है वो हमेशा कुछ ऐसे पार्टी के नेताओं पे, बल्कि वो शायद कभी सांसद भी ना रहे हो, विधायक भी ना रहे हो, लेकिन उनको लगता है कि पार्टी के लिए उपयोगी है, आगे भविष्य बहुत अच्छा हो सकता है, या जो राज्य के नेता है उनको केंद्र में लाके उनको राजनीतिक काम दिया जा सकता है, या ये कह लीजिए कि मंत्री बनाया जा सकता है, उनका सदुपयोग किया जा सकता है। तो ऐसे भी कैंडिडेट्स पे विचार किया गया है और मुझको लगता है कि जब शाम को घोषणा होगी तभी स्थिति साफ।
बिल्कुल, और इन सीटों को लेकर के अगर देखा जाए मनीष जी, क्योंकि भाजपा के द्वारा पहली सूची में जो 51 उम्मीदवारों के नाम जो जारी किए गए उसमें वो महत्वपूर्ण नाम जरूर शामिल थे जो उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ेंगे, फिर चाहे वो प्रधानमंत्री मोदी हो या फिर अन्य लोग हो, इन तमाम लोगों को पहली लिस्ट में जगह दे दी गई। अब 24 प्रत्याशियों के नाम सामने आए हैं। राजनीतिक दलों की बात कर ली जाए, यहाँ पर कोशिश सभी दल करती नजर आ रही है, लेकिन विपक्षी दल मजबूत चेहरा उतार नहीं पा रहे।
देखिए, भाजपा की अपनी ये स्ट्रैटेजी है। इन 24 सीटों पे बहुत बड़ा बदलाव होने की उम्मीद है, इसीलिए ये फर्स्ट लिस्ट में डिक्लेयर नहीं करे गए थे। और मुझे लगता है स्ट्रैटेजी यही होनी चाहिए। अगर कोई एक बार का सांसद, दो बार का सांसद, तीन बार का सांसद है, तो ये एक प्रोसेस नहीं होनी चाहिए कि उसको ही अगली बार टिकट मिलना है। लोगों का मूल्यांकन होना चाहिए, उनके कार्यों का मूल्यांकन जनता के द्वारा कराया जाना चाहिए। ये पता करने की कोशिश करनी चाहिए कि इन्हें जो दायित्व दिया था वो इन्होंने कितना पूरा करा है, और अगर इन्होंने बहुत अच्छे से पूरा करा है तो इनका और आगे क्या उपयोग कर सकती है पार्टी, उनके कार्य का एरिया बढ़ाकर। तो मुझे लगता है ये भाजपा की एक स्ट्रैटेजी है, चीज अच्छी है। बस हमारा फोकस जो है वो ये देखने का है कि रायबरेली सीट से मुझे लगता है कोई चौंकाने वाले प्रत्याशी की बात चल रही है जो आना चाहिए। और मुझे लगता है कांग्रेस अपनी जो एक गढ़ है उसको भी इस बार कहीं खो ना दे। तो मैनपुरी की सीट है, बहुत सी ऐसी सीटें हैं जिनपे अभी विपक्ष भी क्लियर नहीं है। अभी आप देख रही है कांग्रेस के पास ये क्लैरिटी नहीं है कि रायबरेली अमेठी से कौन लड़ेगा, अखिलेश यादव चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे। मुझे तो कभी-कभी यही देख के लगता है कि जो राष्ट्रीय पार्टियां या जो शीर्ष पार्टी, उनका शीर्ष नेतृत्व है, वो एक सीट पे चुनाव लड़ने के लिए भी तैयार नहीं है, रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं है कि हम देखते तो हैं जनता का मन क्या है, और पूरे देश में सरकार को बदलना चाहते हैं, देश की अर्थव्यवस्था को बदलना चाहते हैं। इन लोगों को माननीय प्रधानमंत्री जी से ये सीखना चाहिए कि उन्होंने गुजरात से आके बनारस से चुनाव लड़ा, जबकि भाजपा उस समय बहुत अच्छी स्थिति में नहीं थी, कुल 10 सीटें थी उनके पास लोकसभा की, लेकिन उन्होंने आके चुनाव लड़ा, भाजपा को यूपी में भी और देश में भी प्रचंड जीत मिली। इस चीज में मैं एक चीज और जोड़ना चाहूंगा जो मुझे लगता है कि भाजपा के वहां लोगों को ये मालूम है, जमीनी कार्यकर्ताओं को ये मालूम है कि हमें कभी भी टिकट मिल सकता है, हमें कभी कोई भी जिम्मेदारी मिल सकती है। और ये चीजें अभी हम मध्य प्रदेश के चुनाव में, राजस्थान के चुनाव में देख देख चुके हैं कि कितने कयास थे कौन मुख्यमंत्री बनेगा, लेकिन उन्होंने एक नया चेहरा दिया और नए चेहरे देने के लिए भाजपा हमेशा जानी जाती है। तो हो सकता है हम इस लिस्ट का शाम को इंतजार करें और हमें बहुत चौंकाने वाले नाम इसमें देखने को मिले।
बिल्कुल बिल्कुल। और यहाँ पर जिस तरीके से चेहरों की अगर बात कर ली जाए मनीष जी, तो ये भाजपा की, ये कह लिया जाए कि भाजपा का ट्रेडमार्क हो गया है या फिर ये भाजपा की एक पॉजिटिव साइड है कि bjp में जो भी इंसान काम कर रहा है, जो भी कार्यकर्ता काम कर रहा है, भाजपा उसको ये दिखाने की कोशिश करती है कि आज अगर मोहन यादव मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो आप भी अगर काम करते हैं तो आप भी आगे बढ़ सकते हैं। हरियाणा हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो या छत्तीसगढ़ हो, हर जगह इस तरह की तस्वीर नजर आई है। और ये विपक्ष को क्या इससे सीखने की जरूरत है?
देखिए, विपक्ष को हमेशा ये समझना पड़ेगा कि हमें बदलाव करना पड़ेगा। मैं कल एक डेटा देख रहा था, 2010 के बाद जितने भी युवा वोटर जुड़े हैं, नए वोटर जुड़े हैं, उसमें से 90% वोटर्स ने भाजपा को वोट दिया है। इसका कारण क्या है? क्योंकि ये लोग उनसे जुड़े हुए हैं। जो प्रधानमंत्री चर्चा करते हैं, परीक्षा पे चर्चा करते हैं, आके 9th 10th 11th 12th के बच्चों से वो जुड़ते हैं, वो उनको देखते हैं, उनकी बातों को सुनते हैं, उनको समझते हैं, और जब वो फर्स्ट टाइम वोटर बनते हैं तो उनका झुकाव हो जाता है कि भाई ये आदमी हमसे डायरेक्ट कनेक्ट कर रहा है। ऐसी विपक्ष को ये बदलाव लाने पड़ेंगे। आज आप देखिए, जब अखबारों में लेख लिखे जाते हैं तो लोग इस चीज को पढ़ते हैं। मोहन यादव को मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाना बहुत बड़ी बात है। आज तक कोई भी पार्टी उत्तर प्रदेश और बिहार में अपने घर के बाद कोई भी ऐसा मुख्यमंत्री नहीं दे पाई है जो यादव समाज से हो, और भाजपा ने उस समाज के एक कार्यकर्ता को ये नेतृत्व करने की क्षमता प्रदान करी है कि वो एक प्रदेश का मुख्यमंत्री बन सकता है, जहां पे उनकी 4 बार का मुख्यमंत्री थे, उन सिटिंग मुख्यमंत्री का उन्होंने बदलाव करा और अब उन्हें लोकसभा में ले जाकर उनका बेहतर उपयोग करेंगे। तो विपक्ष को इस स्ट्रेटेजी को समझना पड़ेगा, चेहरे बदलने पड़ेंगे। सिर्फ घर के लोग चुनाव लड़ेंगे, पार्टी से जुड़े लोग चुनाव लड़ेंगे, जो 2 बार, 4 बार, 6 बार सांसद रह चुके, तो नए लोग, नए कार्यकर्ताओं को कभी यह मौका मिलेगा। और इसी वजह से उनका रुझान टूटता है। जो आप देख रही है कि एक बाढ़ सी लगी हुई है कि और पार्टियों के लोग भाजपा में आने को तैयार हैं, क्योंकि उन्हें ये मालूम है कि यहाँ कभी ना कभी हमें वो मौका मिलेगा जो हमें अपनी पार्टी में इतने साल से जुड़े रहने के बाद भी नहीं मिल पा रहा है। कल देखिए, समाजवादी पार्टी के एक 73 साल के बड़े कार्यकर्ता ने, जो फाउंडर मेंबर कहे जाते थे, उन्होंने भाजपा ज्वाइन करी सिर्फ इसी वजह से ना कि उन्हें वो मौके नहीं मिल पा, वो भी आगे बढ़ना चाहते हैं, अच्छे मौकों की तलाश करना चाहते हैं। तो इस तरीके के सीटों के बदलाव से कार्यकर्ताओं में एक जोश बढ़ता है और उनके अंदर एक ये भावना आती है कि हम भी कभी विधायक, सांसद, मंत्री हो सकते हैं।
बिल्कुल, और ये बहुत बड़ी बात है। हालांकि निकिता सरीन हमारे साथ बनी हुई हैं सहयोगी, ग्राउंड जीरो से क्या कुछ अपडेट निकिता, क्योंकि इस बार भाजपा के द्वारा जो नारा दिया जा रहा है वो यही कि तीसरी बार मोदी सरकार और इस बार 400 पार, ये जो नारा दिया जा रहा है कितना सफल, कितना साकार होता नजर आ रहा है ग्राउंड जीरो पर?
बिल्कुल, जो नारा है इस बार भारतीय जनता पार्टी का, अब की बार 400 पार, और जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद कहते आए हैं कि खुली आंखों से सपने देखो, तो इसी सपने को देखते हुए जो सरकार है उन्होंने भी सपना देखा है और हर वो कोशिश करने के लिए तैयार है। आपको बता दें कि आज दिल्ली में कोर कमेटी बैठक और साथ ही जो चुनाव समिति है, केंद्रीय चुनाव समिति की, वो भी बैठक होनी है। 7 बजे फिलहाल कोर कमेटी बैठक होनी है दिल्ली में। और जो रिमेनिंग 24 कैंडिडेट्स हैं जिसका बेसब्री से अब इंतजार हो रहा है, उनके नामों की भी चर्चा होगी और उनके नामों की जो लिस्ट है वो भी आ जाएगी। और सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि इस बार जो लिस्ट है वो बेहद चौंकाने वाली हो सकती है। पहली बात तो ये कि इस बार जो नए चेहरे हैं उनको मौका देने की यहाँ पर पूरी तैयारी कर रही है भारतीय जनता पार्टी। और साथ ही 75 प्लस की अगर मैं बात करूं, साथ ही जिनका बैड परफॉर्मेंस है, जिनका हमेशा से रिपोर्ट कार्ड यहाँ पर बनता आया है, वो सभी पर जो मंथन है वो आज होगा। और जिसमें जितने भी जिताऊ कैंडिडेट्स हैं फिलहाल उनका नाम नहीं कटेगा, लेकिन सबसे ज्यादा जो सीट फंसी हुई है जिन नामों के, उसमें बृजभूषण शरण सिंह का नाम आ रहा है और ऐसा कहा जा रहा है कि वहां से उनके बेटे चुनाव लड़ सकते हैं। साथ ही मेनका गांधी, वरुण गांधी, इन सभी का नाम है। और सबसे चौंकाने वाली बात इस बार मैं आपको ये बता दूं कि मेरठ में इस बार कुमार विश्वास के साथ साथ जो दूसरा नाम सबसे अहम चर्चा में है वो राम की भूमिका निभाने वाले अरुण गोविल, उनका नाम भी इस बार मेरठ से चल रहा है। साथ ही इस बार ये भी बता दूं कि उत्तर प्रदेश में जो राज्यसभा के 2 सांसद हैं, जिसमें गाजियाबाद के अरुण हैं, उनका नाम भी चल रहा है। साथ ही रायबरेली सीट की बात करें तो इस बार भारतीय जनता पार्टी रायबरेली सीट से जिन्होंने राज्यसभा में क्रॉस वोटिंग करके भारतीय जनता पार्टी को वोट किया था, मनोज पांडे, उनका नाम भी चर्चा में है। तो फिलहाल इस बार ये बात तय है कि चौंकाने वाले नाम हो सकते हैं और भारतीय जनता पार्टी कई विधायकों पे भी दांव खेल सकती है, जिसमें एक नाम और भी है जो एक्स डिप्टी सीएम रहे हैं दिनेश शर्मा। तो फिलहाल इस बार कई विधायकों को भी लड़ा सकती है भारतीय जनता पार्टी।
जी
तो अब देखना ये होगा कि जो रिमेनिंग 24 लिस्ट है उसमें क्या कुछ नया होता है और कितना चौंकाने वाला होगा।
बिल्कुल, इस पर सबकी निगाहें टिकी होंगी। निकिता आपके पास वापस आएंगे। यहाँ पर चलिए, हमारे साथ नवलकांत जी भी लगातार बने हुए हैं। नवलकांत जी, भाजपा के नारों को लेकर के जिक्र कर लेते हैं। एक एक करके bjp ने बहुत सोच समझ के नारे दिए हैं, फिर चाहे तीसरी बार मोदी सरकार का नारा हो, अब की बार 400 पार का हो, मोदी ही मैं हूं मोदी का परिवार वाला नारा हो, या फिर यहाँ पर देखिए जो नारा एक एक करके, इससे पहले भी हमने देखा था 2019 में चौकीदार वाला जो नारा दिया गया था, उसको लेकर के विपक्ष एक मुद्दा फेंक देता है समाज में और bjp उसको उठा लेती है और उससे स्ट्रेटजी बना करके भाजपा आगे बढ़ती नजर आ रही है। इस बार मैं हूं मोदी का परिवार जो सबसे अहम नारा इस बार लेकर के भाजपा चलती नजर आ रही है, वो नारा कितना साथ देता नजर आएगा bjp का?
देखिए, नारा तो वही है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बोला कि अब की बार 400 पार। लेकिन हाँ, जिसकी आप जिक्र कर रही हैं कि मैं भी मोदी का परिवार की बात हो रही है, ये जो है ये बॉल खुद विपक्ष ने फेंकी थी और हमेशा लूज बॉल फेंकने की माहिर विपक्ष रही है, चाहे वो चाय वाला हो, चाहे वो नीच जाति वाला हो, बयान हो, और उस तरह के बयानों का bjp ने आपने देखा बड़ी बखूबी फायदा उठाया। तो bjp एक पूरे सिस्टम से चलती है, लेकिन विपक्ष में हमेशा एक समस्या होती है कि कोई नेता या कोई बड़बोला नेता कुछ ऐसा बयान दे देता है जिससे उसकी व्यक्तिगत ब्रांडिंग तो होती है कि वो पूरे देश में उसका बयान छाया रहता है, लेकिन उसका नुकसान जो है वो विपक्ष को भुगतना पड़ता है, खासतौर से कांग्रेस को। आपकी संवाददाता निकिता ने बड़ी तफसील से बताया है पूरा सिनेरियो की जो 24 सीटें क्या हो सकती हैं। देखिए, सबसे जरूरी चीज चाहिए तो ये महत्वपूर्ण है कि रायबरेली और अमेठी में क्या होने जा रहा है और bjp क्या सोच रही है। तो अमेठी का सीन तो क्लियर है कि स्मृति ईरानी है वहां से, लेकिन रायबरेली में कोई एक महत्वपूर्ण चेहरा उतारा जाएगा, क्योंकि bjp ये मान के चल रही है कि हो सकता है कि कोई अगर वहां से कोई कमजोर प्रत्याशी उतरता है तो गांधी परिवार का भी कोई व्यक्ति वहां आ सकता है। तो इस लिहाज से मजबूत बैटिंग करने की bjp में तैयारी है। और दूसरी बात, एक चीज पे और विचार किया जा रहा है, क्योंकि कई चरणों में चुनाव है और ऐसी स्थिति में कुछ सीटें रोकी भी जा सकती हैं जो कि बाद के चरणों की होंगी, और उनपे जो निर्णय है हो सकता है कि वो आज की घोषणा आज ना हो, बात की जाए या बाद में की जाए, या ये समझ के किया जाए कि जो विपक्ष है वो किस तरह के कैंडिडेट उतारा है और कौन सा कैंडिडेट उतारना सही होगा। इन सब चीज का मंथन भी bjp कर रही है। देखिए, bjp का सबसे बड़ा लक्ष्य जो है वो उत्तर प्रदेश में, स्वाभाविक है कि 80 सीटें, सबसे ज्यादा सीटें उत्तर प्रदेश में ही है, और अब bjp जब ये कह के उतरी है कि 80 और 80 सीटों पर जीतेंगे, तो जाहिर सी बात है किसी भी स्थिति में वो 75 के ऊपर जाने की कोशिश गंभीरता से कर रही है, और 80 के 80 सीटों पे ऐसे कैंडिडेट उतारे जाएंगे जो जबरदस्त फाइट देंगे।
बिल्कुल। और मनीष जी, यहाँ पर एक चीज देखिए, राजनीतिक दलों की स्थितियों को लेकर के अगर हम बात कर लें, भाजपा जो है वो लिस्ट लेकर के आ जाती है, लेकिन कांग्रेस और बाकी जो अन्य विपक्षी दल हैं वो bjp के बाद अपनी लिस्ट सामने लेकर के आ रहे हैं, खासतौर पर कांग्रेस। क्या माना जा सकता है, क्या कांग्रेस ये देखना चाहती है कि bjp कौन से उम्मीदवार उतारेगी फिर हम सोच समझकर उम्मीदवार उतारेंगे, या फिर उनकी लेट लतीफी इसलिए है क्योंकि उनके पास कोई मजबूत चेहरा नहीं है?
बिल्कुल सही कह रही हैं, उनके पास मजबूत चेहरों की कमी है, उनके पास कॉन्फिडेंस की कमी है, उनके पास ये विवेक की कमी है कि हम जाके देखते हैं क्या आएगा। क्रिटिसाइज करने से, लोगों के और कैंडिडेट्स का आकलन करने से आपके कैंडिडेट को समय नहीं मिलेगा ना लोगों तक पहुंचने के लिए। आज ये भी बहुत जरूरी है कि आप अपने मतदाताओं तक पहुंचते कैसे, क्योंकि पूरे 5 साल आप उनसे जुड़े नहीं रहते।
बिल्कुल।
और एक चीज मैं और जो आप नारों का जिक्र करना चाह रहा था, तो मैं आपको बिल्कुल लेटेस्ट वाले नारे का जिक्र करना चाहूंगा जो कल राहुल गांधी जी ने महाराष्ट्र में रैली में मुंबई में बोला है शक्ति नामक शब्द, आज प्रधानमंत्री ने उसको बड़े अच्छे से तेलंगाना में यूज करा है। उन्होंने वहां उसे मातृ शक्ति से जोड़ा है और कहा है कि ये लोग मातृ शक्ति का विरोध कर रहे हैं और मैं आपके सम्मान के लिए जान दे दूंगा।
जी।
ये आज का बयान है प्रधानमंत्री का तेलंगाना का। तो इस तरीके के शब्दों को कल शाम के भाषण से उठाना, उन्हें पब्लिक तक ले जाना, पब्लिक से जोड़ना और माननीय प्रधानमंत्री जी का इन शब्दों का प्रयोग करना कि मैं आपके सम्मान को ठेस नहीं पहुंचने दूंगा, मैं आपके सम्मान के लिए अपनी जान लगा दूंगा, ये जो मैसेज है आप देखते जाइए, ये नारा जो है, ये नारी शक्ति का इस्तेमाल जो है, शक्ति शब्द का इस्तेमाल जो है, धीरे धीरे आगे के प्रचारों में और बढ़ेगा। अप्रैल में जब कुछ ऐसे तीज त्योहार आते हैं जिसमें इन शक्तियों का वंदन होता है, इसमें ये और बढ़ेगा। तो कल शाम को ये शब्द मिला है bjp को और आज सुबह से उन्होंने इसको अपने मुख्य बयान का हिस्सा बना लिया। विपक्ष को हमेशा यह ध्यान रखना पड़ेगा कि प्रधानमंत्री वैसे भी उनसे बहुत आगे हैं और वो उन्हें इस टाइप की, जैसे अभी नवलकांत जी कह रहे थे, कोई लूज बॉल ना दे, क्योंकि वो उस चीजों को बहुत तेजी से इस्तेमाल करते हैं और आज उन्होंने नारी का वंदन बहुत अच्छे से करा है तेलंगाना की रैली इस शब्द से।
कैच करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, और यही खासियत है कि bjp को आगे बढ़ाती नजर आ रही है और विपक्षियों को ये सोचने की जरूरत है। हालांकि नवल जी, अगर यहाँ पर जिस प्रकार से पूरी बातचीत हो रही है ना, निकिता इसके बाद आपके पास आऊंगी मैं, जिस प्रकार से नवल जी अगर देखा जाए एक्सपेरिमेंट का जिक्र कर लेते हैं, bjp को शुरू से ही देखा जाता है भाजपा जो है वो प्रयोग पर भरोसा रखती है, एक्सपेरिमेंट पर भरोसा रखती है और कभी कभी ज्यादातर मौकों पर देखा जाए तो ये सफल भी हो जाता है, फिर चाहे वो मुख्यमंत्री चेहरा बदलने की बात कर ली जाए। 4.5 सालों में bjp जो है मुख्यमंत्री का चेहरा बदल देती है और गुजरात में और उत्तराखंड में और ये सारी वो अहम जगह है जहां पर चेहरा बदलना सफल भी साबित हुआ। हरियाणा में भी अभी हाल ही में एक्सपेरिमेंट किया गया है। क्या लग रहा है इस तरह के एक्सपेरिमेंट विपक्षियों को भी करना चाहिए?
देखिए, खाली एक्सपेरिमेंट की बात नहीं, bjp खाली एक्सपेरिमेंट नहीं करती है और bjp जो भी करती है वो बड़ी रिसर्च बेस्ड होती है, वो सर्वे बेस्ड होती है और उसका आकलन कार्यकर्ताओं से बातचीत करके भी किया जाता है। जैसे देखिए ना कि मध्य प्रदेश में लंबे समय तक मुख्यमंत्री एक रहे और वो पॉपुलर भी थे, उसके बावजूद ये आकलन में निकला कि नहीं, उनका केंद्र में ज्यादा इस्तेमाल हो सकता है और राज्य में एक मुख्यमंत्री को बदलने की जरूरत है, क्योंकि एक बहुत लंबे समय की इनकम्बेंसी होती जा रही है। तो जाहिर सी बात है आज इसका कोई नुकसान नहीं हो रहा था, लेकिन 5 साल बाद जब फिर मध्य प्रदेश में चुनाव होता तब समस्या हो सकती थी।
तो नुकसान होता।
इसी तरह देख लीजिए कि उत्तराखंड को आप देख लीजिए, उत्तराखंड में त्रिवेंद्र सिंह रावत वहां पे पहले मुख्यमंत्री बनाए जाते हैं और वो 4 साल मुख्यमंत्री रहते हैं। उसके बाद तीरथ सिंह रावत को बना दिया जाता है, लेकिन कुछ ही समय बाद तीरथ सिंह रावत को रिप्लेस कर दिया जाता है, क्योंकि वहां से जो वहां के कार्यकर्ता थे पार्टी के, उनका फीडबैक बहुत अच्छा नहीं आ रहा था। और उसके बाद धामी को मुख्यमंत्री बनाया जाता है और धामी को फिर फेस बना के चुनाव लड़ाया जाता है। उनके चुनाव हारने के बावजूद उनको मुख्यमंत्री बनाया जाता है, क्योंकि bjp में जो कैलकुलेशन है वो बहुत ढंग से होती है। वहां समझा जाता है कि आगे आने वाले समय में जिसको हम मुख्यमंत्री बना के रखना चाहते हैं वो आने वाले समय में या भविष्य में कितना फ्रूटफुल हो सकता है। जैसे आपने जिक्र किया कि क्यों बदला गया था मध्य प्रदेश का, वो उसी वजह से बदला गया था कि ये bjp का आकलन था कि अगले चुनाव में इस स्पेस से फायदा हो सकता है और ये हमारी ताकत है जो मुख्यमंत्री पिछले थे तो उनका इस्तेमाल केंद्र में किया जाता है। तो भूमिकाएं बदली जाती है और कभी-कभी भूमिका समाप्त भी हो जाती है। आप पार्टी के लिए काम करेंगे तो आप टिकेंगे और पार्टी के लिए काम नहीं कर पाएंगे तो आपको हटना पड़ेगा।
जी
तो एक तरफ तो निष्ठुरता है कि बड़े से बड़े नेता को रिप्लेस कर दिया जाता है, लेकिन एक तरफ खुश करने वाली स्थिति भी है, जैसा कि मनीष जी भी कह रहे थे कि वो bjp जो कार्यकर्ता रहते हैं, जो निचला कार्यकर्ता भी होता है, उसको भी खुश करने के लिए तैयार रहते हैं और ऐसे ऐसे चेहरों को मुख्यमंत्री या बड़े पदों पर बैठा देते हैं कि एक आम कार्यकर्ता को लगता है कि नहीं, हमको भी कोई पद मिल सकता है इस पार्टी।
बिल्कुल, और ये bjp की स्ट्रेटजी है। हालांकि निकिता, अगर बात कर ली जाए, क्योंकि आपने इससे पहले सारी सीटों को लेकर के, उम्मीदवारों को लेकर के, कौन कौन से मजबूत कैंडिडेट हैं, इन सब पे जानकारी साझा की है। हालांकि अभी भाजपा को लेकर के, क्योंकि चुनावों में जनता सबसे अहम भूमिका निभाती है, उत्तर प्रदेश में किस तरह की तस्वीरें नजर आ रही हैं हर जगह पर?
देखिए, जनता ही डिसाइड करेगी इस बार कि वो किसे चाहती हैं और यही एक वजह है कि हमने जितनी भी चौपाल की हैं, जितनी भी जनता की राय जानने की कोशिश की है ग्राउंड जीरो पर जाकर के, उनके अपने अलग अलग मुद्दे हैं, अलग अलग इश्यूज हैं कि किन मुद्दों को ध्यान में रख के वो वोट करेंगे। तो फिलहाल जनता का झुकाव उसी सरकार पर है जिसने जनता के लिए, जनता के हित में कई काम किए हैं। और यहाँ पर सीधे तौर पर यह देखा जा रहा है कि उन्होंने कई पॉलिसीज के बारे में बताया है और फिलहाल जो कुछ कमियां रह गई हैं, क्योंकि अप्स एंड डाउन्स हमेशा हैं और जो कुछ कमियां रह गई हैं, चाहे वो अनएम्प्लॉयमेंट की हो, सुरक्षा को लेकर के हो, उनको भरते हुए, और वो फिलहाल जो आने वाली सरकार से उम्मीद यही कर रहे हैं कि फिलहाल जनता के हित में वो काम करें। तो जनता का फिलहाल यही मानना है कि जो उनके हित में काम करे वही सरकार बने। तो जिस तरीके से आज जो बची रिमेनिंग 24 लिस्ट है, क्योंकि 51 लिस्ट ऑलरेडी आ चुकी है, अहम चेहरे ऑलरेडी आ चुके हैं, इसमें जो घटक दल हैं bjp की, उनको भी 5 सीटें जा चुकी हैं। तो अब 24 जो रिमेनिंग लिस्ट है, कोर कमेटी की बैठक होगी, उसमें चर्चा होगी और उसके बाद प्रधानमंत्री खुद cec में इसका फैसला कर देंगे। तो फिलहाल 24 घंटे के भीतर यूपी की 80 सीट जो बेहद महत्वपूर्ण है उसके कैंडिडेट्स उतर जाएंगे।
जी चलिए, आपका बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी आज साझा करने के लिए निकिता, और आप दोनों मेहमानों का भी, मनीष जी आपका भी बहुत शुक्रिया, नवल जी आपका भी बहुत शुक्रिया इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड को अपना कीमती वक्त देने के लिए। तो बस कुछ देर का और इंतजार, उसके बाद 24 सीटों पर भाजपा अपने कैंडिडेट्स उतार देगी और विपक्षियों के सामने एक मजबूत उम्मीदवार उतारेगी, ऐसी पूरी जानकारी सामने आ रही है। हालांकि अब देखने वाली बात होगी bjp के द्वारा कौन कौन से महत्वपूर्ण नाम जो है इन 24 सीटों पर उतारे जाते हैं। फिलहाल इस स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। बने रहिए इंडिया न्यूज के साथ। नमस्कार।